दोनी ने बताया आखिर टीम में क्यों नहीं करते हैं अधिक बदलाव यूवाओं को मौका नहीं देने पर दिया यह तर्क महिंद्र सिंग दोनी की अगवाई में चेन्नाई सुपर किंग्स ने इस बार के IPL में निराशा जनक प्रदर्शन किया UAE में खेले जा रहे इंडियन प्रीमियर लीग में टीम ने दस में से अपने साथ मैच नवा दिये तीन बार की चैंपियन रह चुकी CSK के लिए इस बार प्ले ओफ में पहुचना भी मुश्किल हो गया है हाला की लगातार हार के बावजूद कप्तान दोनी ने टीम में अधिक बदलाव नहीं किये और हर मैच में लगभग एक ही प्लेइंग एकसाई के साथ उतरे इसे लेकर दोनी और टीम मैनेजमेंट पर सवाल भी उठ रहे हैं अब दोनी ने इस पर खुल कर अपनी राय रखी है राजस्थान के खिलाफ मिली हार के बाद दोनी ने टीम में कम बदलाव और युवाओं को मौका नहीं देने के पीछे का कारण बताया है उन्होंने लगाता हार के बावजूद टीम में कम बदलाव के बारे में कहा आप बहुत अधिक बदलाव नहीं चाहतें क्योंकि 3-4-5 मैचों में आप किसी चीज को लेकर सुनिश्चित नहीं होते हैं मैं टीम में असुरक्षा का भाव नहीं चाहता हूँ युवाओं को कम मौके देने के बारे में उन्होंने कहा यह सही है कि हमने इस बार युवाओं को उतने मौके नहीं दिये ऐसा भी हो सकता है कि हमें अपने युवाओं में जुनूम न दिखाई दिया हो हम आगे उन्हें मौका दे सकते हैं और वे बिना किसी दवाव के खेल सकते हैं बतादें कि सुरेश रैना और हर भजन सिंगी गय मौजूदगी में चन्नाई ने उनका कोई रिप्लेसमेंट नहीं लिया और ना ही अब तक के सीजन में युवाओं को अधिक मौका दिया है दोनी हर मैच में लगभग एक जैसी टीम के साथ उत्रे है